रायपुर साइबर सेल ने शनिवार देर रात गोबरा नवापारा के कोढ़ी पारा स्थित एक मकान में चल रहे जुआ फाड़ का छापा मारकर 12 जुआरियों को गिरफ्तार किया है। जुआरियों के पास से पुलिस को अड़सठ हजार चार सौ दस रुपये जब्त किया गया है। सभी के विरुद्ध जुआ एक्ट 13 के अलावा धारा 188, दो सौ उनहत्तर के तहत कार्रवाई की गई। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार उक्त कार्रवाई रायपुर एसएसपी व वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक आरिफ शेख के निर्देश पर की गई है, जिनके पास गोबरा नवापारा थाना क्षेत्र में लंबे अरसे से जुआ चलने की शिकायत पहुंच रही थी, जिस पर अमल करते हुए रायपुर साइबर सेल की टीम शनिवार को देर रात 10 बजे नगर के कोढ़ी पारा स्थित एक घर के बाहर पहुंची और चारों ओर से मकान की घेराबंदी कर सेल के पुलिसकर्मी अंदर घुसे, जहां ताश पत्ती से जुआ खेल रहे 12 लोगों को धर दबोचा। पकड़े हुए अधिकांश जुआरी नवापारा के अच्छे परिवारों से रिश्ता रखने वाले हैं, वहीं कुछ लोग राजिम क्षेत्र के हैं जो जुआ खेलने के लिए यहां पहुंचे थे, लेकिन ये सभी इस दिन रायपुर साइबर पुलिस के हत्थे चढ़ गए। सभी जुआरियों को गिरफ्तार कर रात में ही थाना गोबरा नवापारा लाया गया, जहां इनके विरुद्ध जुआ एक्ट के तहत कार्रवाई करते हुए रविवार इन सभी को पुलिस रिमांड में भेज दिया गया। यह कार्रवाई नगर के भीड़-भाड़ वाले क्षेत्र में हुई है, लिहाजा इस कार्रवाई को देखने के लिए बड़ी संख्या में मोहल्लेवासी जुटे हुए थे। सबसे आश्चर्य करने वाली बात यह है कि साइबर सेल द्वारा थाना गोबरा नवापारा को इसकी जानकारी दिए बिना इस कार्रवाई को अंजाम दिया गया। थाना गोबरा नवापारा क्षेत्र में पिछले कई वर्षों से रायपुर की टीम द्वारा स्थानीय थाना को जानकारी दिए बिना उच्चाधिकारियों के निर्देश पर लगातार ऐसी कार्रवाई की जाती रही है। इसमें बड़ी सफलता मिल रही है। स्थानीय थाना को नगर में चल रहे इस जुआ फाड़ की जानकारी न होने को लेकर भी स्थानीय पुलिस पर सवालिया निशान उठ रहे हैं। नगर में चल रहा जुआ फाड़ में रायपुर की साइबर पुलिस ने मुखबिर की सूचना पर नवापारा के कोढ़ीपारा दम्मानी कॉलोनी स्थित एक घर में दबिश देते हुए 12 जुआरियों को मौके से गिरफ्तार किया और उन्हें जेल भेज दिया। इन सभी बातों से अब नगर के लोग स्थानीय थाना प्रभारी सहित पुलिस के कार्यशैली पर प्रश्न उठा रहे हैं। ज्ञात हो कि नवापारा शहर में इस लॉकडाउन में शराब, जुआ, सट्टा पट्टी, गांजा जैसे अवैध काम करने वालों का हौसला बढ़ गया है। स्थानीय पुलिस का नाम मात्र का भय भी इन लोगों को नहीं है, जिसके चलते धड़ल्ले से नगर के अनेकों गली मोहल्लों में गलत धंधे खुलेआम चल रहे हैं। जब कभी कोई आस पड़ोस के लोग इसका विरोध करते हैं तो ये लोग डरने की बजाय उन्हें डराते हैं। ऐसे में अब नगर के लोग पुलिस के कार्यशैली पर प्रश्न चिन्ह खड़ा कर रहे हैं। DNX TV के लिए नवापारा राजिम से विश्वेश्वर हिरवानी की रिपोर्ट।